लोगों का स्वागत है teaching pariksha के आज के इस वीडियो में, जिसमें फ्रेंड्स हम लोग हमारा सम्पूर्ण NCERT और lucent के ऊपर में बेस्ड जो एक सीरीज चल रही है उसको एक कदम और आगे बढ़ाएंगे। आप लोग जानते हो फ्रेंड्स कि इस सेशन के अंदर में हम लोग जो NCERT के ऊपर में बेस्ड अलग अलग क्वेश्चंस जो आप लोगों से पूछे जा सकते हैं, कोई भी एग्जाम हो आप लोगों की, टीचिंग की एग्जाम हो या कोई भी और एग्जाम अगर आप लोग देना चाहते हो तो उसके लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। प्लस आपको जो एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन जो NCERT में भी नहीं है लेकिन एग्जाम में पूछ ली जाती है, उसके लिए lucent के जो क्वेश्चन है या जो उसके अंदर में जो इन्फॉर्मेशन दी गई है उसको भी मैं आप लोगों को यहाँ पर मैं इंक्लूड कर रहा हूँ। तो I hope आप लोग इसको बहुत ज़्यादा एंजॉय कर रहे होंगे। आप लोगों के कमेंट से भी पता चल रहा है कि आप लोगों को मजा आ रही है। अब अब पढ़ाई आप लोगों को जो है वो बोझ नहीं लग रही है, खेल लग रही है। आप लोग जो है कंटिन्यूअसली इसको एक खेल की तरह ले रहे हो। आप लोग यहाँ पर मैं पढ़ते हो, पूरा live लेक्चर देखते हो, live लेक्चर लेने के बाद में आप लोग टेस्ट भी देते हो। सबसे इंपॉर्टेंट बात कि पूरा लेक्चर देखने के बाद में जो बच्चे live पूरा लेक्चर देख रहे हैं वो लोग टेस्ट भी दे रहे हैं। टेस्ट के अंदर में आपको पता है फ्रेंड्स कि आपका लीडर बोर्ड भी जनरेट हो जाता है। जब वो एक घंटा खत्म हो जाएगा उसके बाद में एक लीडर बोर्ड बनता है। आप लोग वहां देख रहे हो कि, कि कौन पहले नंबर पे आया, कौन कितने नंबर पे आया है, आपका रैंक क्या है। तो ये काफी एक जो है गेमिफिकेशन हो गया है इसका, और ये बहुत अच्छी बात है फ्रेंड्स, ऐसे ही पढ़ाई की जानी चाहिए। तो पूरा लेक्चर आप लोगों ने देखना है। जितने भी लोग हमारे साथ में यहाँ पर में जुड़ चुके हैं उन सभी का स्वागत है, सभी को आदाब, नमस्कार, सत श्री अकाल, ladies and gentleman, boys and girls, आप सभी का स्वागत है, सभी को गुड इवनिंग। और हम लोग स्टार्ट करते हैं हमारा पहला जो क्वेश्चन है उसकी तरफ में आगे बढ़ते हैं। उससे पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा फ्रेंड्स कि जहां भी आप इस सेशन को शेयर कर सकते हो अपने दोस्तों के साथ में, टेलीग्राम, फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, सभी लोग जल्दी जल्दी से एक बार शेयर कर देंगे, ठीक है। और जिन भी लोगों ने यहाँ पर मैं लाइक कर दिया, ढाई सौ से ज्यादा लोगों ने यहाँ पर मैं इस सेशन को लाइक कर दिया फ्रेंड्स, आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जिन्होंने नहीं किया वो भी जल्दी जल्दी से कर देंगे फ्रेंड्स, ताकि ऐसे ही मोटिवेशन के साथ में मैं आप लोगों को क्वेश्चन करवा सकूँ। नाउ पहले क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं हम लोग, ठीक है। पहला क्वेश्चन आप लोगों के स्क्रीन के ऊपर में ये रहा, आपको बताना है निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है। इसको बताइए आप लोग। टेस्ट कहाँ मिलती है? तो देखिए आर्टिस्ट ज्योति चौधरी जी, टेस्ट जो है आप लोगों को, जो बच्चा पूरा लेक्चर देखता है live, live आना है आप लोगों ने रोज पाँच बजे live, और जैसे ही live लेक्चर आपका खत्म होता है, लास्ट लास्ट मोमेंट में जब हम होते हैं, तो मैं आप लोगों को लिंक देता हूँ, उस लिंक के ऊपर में जाकर आप टेस्ट दे सकते हो, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया। लीडर बोर्ड कैसे देख सकते हैं सर? कि लीडर बोर्ड आप ऐप में जाके देख सकते हो। मैंने कल बताया था आप लोगों को कि ऐप में कैसे आप लोग लीडर बोर्ड देख सकते हो। देखिए यहां पर मैं आपको बोला गया है project tiger, red panda project या प्रोजेक्ट पांडा आप लोगों का था, या प्रोजेक्ट हंगुल, प्रोजेक्ट एलिफेंट, ठीक है। देखो कई बार क्या होता है ना फ्रेंड्स, वीडियो रुक रही है, एक बार बता देंगे आप लोग कि क्या वीडियो रुक रुक के आ रही है आप लोगों की तरफ में या सही से आ रही है, एक बार इसको कंफर्म कर देंगे प्लीज आप सभी लोग जितने भी लोग देख रहे हैं। क्या वीडियो में कोई एरर आ रहा है आप लोगों को? जितने भी लोग देख रहे हैं एक बार कंफर्म कर देंगे प्लीज।
क्लियर है सर, चलो बहुत बढ़िया। तो देखिए फ्रेंड्स, अगर मैं बात करूं आप लोगों से इस पूरे के पूरे पॉइंट की, तो आप लोग यहाँ पर मैं एक, एक यहाँ पर मैं एक लिस्ट देख सकते हो। ये लिस्ट की मदद से मैं आप लोगों को समझाता हूँ। देखिए फ्रेंड्स, अगर हम लोग यहाँ पर मैं प्रोजेक्ट टाइगर की बात करें आप लोगों से, तो आप लोगों को पता होना चाहिए कि प्रोजेक्ट टाइगर, टाइगर जो जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क है आप लोगों का उत्तराखंड के अंदर में, वहां से इसकी शुरुआत हुई थी 1973 के अंदर में। प्रोजेक्ट एलिफेंट बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, हाथियों की संख्या को बढ़ाने के लिए, उनको संरक्षित रखने के लिए 1992 में प्रोजेक्ट एलिफेंट स्टार्ट हुआ था। तो अगर मैं इन दो पॉइंट्स की बात करूं आप लोगों से, प्रोजेक्ट टाइगर और प्रोजेक्ट एलिफेंट, इनको तो आप एलिमिनेट कर सकते थे। कितने लोगों ने जो है आ, इसको आप लोगों ने एलिमिनेट कर लिया था, ये बता देंगे मुझे, कितने लोग हैं जिन लोगों ने एलिमिनेट कर लिया था इसको आप लोगों ने बराबर से? ठीक है, अब आपके दो बच गए, रेड पांडा और हंगुल। अगर मैं आप लोगों को यहाँ पर मैं दिखाऊं फ्रेंड्स इसको, तो आप देख सकते हो कि प्रोजेक्ट रेड पांडा या प्रोजेक्ट पांडा भी आप लोग बोल सकते हो, ये आप लोगों का स्टार्ट हुआ था 1996 के अंदर में, ठीक है, 1996 के अंदर में ये स्टार्ट हुआ था, ये बिल्कुल सही है आप लोगों का। लेकिन अगर मैं बात करूं आप लोगों से प्रोजेक्ट हंगुल की, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, 1970 में हुआ था ये, ना कि 1960 के अंदर में। ये पॉइंट आप लोगों ने याद रखना था, ठीक है। तो यहां आप लोग देख सकते हो इसको, प्रोजेक्ट हंगुल आपका, ये हंगुल जो है इसको और एक नाम से जाना जाता है, वो भी आप बताएंगे, एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन आप लोगों के लिए काम बहुत ज्यादा आएंगी। और इस पर मैं क्वेश्चन भी पूछूंगा आप लोगों से लास्ट में, तो सभी लोगों ने पूरा live देखना है लेक्चर, मैं लास्ट में क्वेश्चन पूछूंगा यहां से आप लोगों से, ठीक है। तो प्रोजेक्ट हंगुल कहाँ कब स्टार्ट हुआ था, आप लोग लिखो, आप लोग लिखो, चलो मैं बता रहा हूं आप लोग, लेकिन उससे पहले सभी लोगों ने कमेंट में टाइप कर देना यहाँ पर मैं। रेड पांडा प्रोजेक्ट जो आप लोगों का 1996 में हुआ था, ये बिल्कुल सही है आपका, ये भी सही है। प्रोजेक्ट टाइगर और प्रोजेक्ट एलिफेंट भी सही है। रेड हंगुल कब हुआ, या आपका हंगुल कब हुआ था, ये हुआ था 1970 में। अब बात आती है फ्रेंड्स की ये क्या चीज है, तो मैं आप लोगों को थोड़ा सा इसके बारे में एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन देना चाहूंगा। देखिए फ्रेंड्स, ये हंगुल है, आप लोग देख सकते हो इसको, इस प्रकार से ये दिखता है हंगुल आप लोगों का, ठीक है। इसको कश्मीरी स्टैग भी बोला जाता है, क्या बोलते हो आप लोग इसको, कश्मीरी स्टैग, ये याद रखना है आप लोगों ने, कश्मीरी स्टैग भी इसको बोलते हैं। आप लोगों को इंडिया, इंडिया के जो एंडेंजर्ड स्पीशीज है उनका डेटा रखने वाली एक संस्था है, इंडिया, इंडियाज एंडेंजर्ड करके, ठीक है, उसका मैं बताता हूँ। इसको क्रिटिकली एंडेंजर्ड की कैटेगरी के अंदर में रखा गया, मतलब ये बहुत कम बचे हैं अभी। और आप देखोगे 2018 की सेंसस के अनुसार इनकी पॉपुलेशन केवल और केवल 239 है भारत के अंदर में, 239, बहुत कम इनकी संख्या है। इनको बचाने के लिए कहां पर में संरक्षण कर रहे हैं हम लोग, कहां पर में काम कर रहे हैं, दचीगम नेशनल पार्क जो है आप लोगों का कश्मीर के अंदर में, ठीक है। तो दचीगम नेशनल पार्क याद रखना है आप लोगों ने, कश्मीरी स्टैग को बचाने के लिए या हंगुल को बचाने के लिए, वेरी इंपॉर्टेंट हंगुल, ठीक है, या कश्मीरी स्टैग जो है उसको बचाने के लिए ये काम किया जा रहा है। बहुत इंपॉर्टेंट वाली बात बता रहा हूं आप लोगों को, देखना ये अगर किसी बच्चे ने स्किप किया तो उसको बहुत नुकसान हो सकता है, ध्यान से देखिए आप लोग। कश्मीरी स्टैग को ही हंगुल बोला जाता है, ये याद रखेंगे आप लोग। क्रिटिकली एंडेंजर्ड की स्पीसीज में है, क्रिटिकली एंडेंजर्ड का मतलब होता है जिनकी संख्या खत्म होने की कगार पर है, नहीं बचाएंगे तो हम खो देंगे इनको, ओके, और हम वापस से बना भी नहीं सकते, करोड़ों सालों के इवोल्यूशन के बाद बने हैं ये सब।
तो बहुत कम बचे हैं। दचिंगम नेशनल पार्क कहाँ पर मैं देखो एक नंबर अपने आप में एक क्वेश्चन बन गया आप लोगों का, अपने आप में एक नंबर मिल सकता है। डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा जीके में या आप लोगों का स्टैटिक में। दचिंगम नेशनल पार्क कहाँ पर में है, तो जम्मू कश्मीर में। सिंपल सी बात है, आपको याद रखना, श्रीनगर में, जम्मू कश्मीर के अंदर में दचिगम नेशनल पार्क। कश्मीरी स्टैग को कहाँ पर में संरक्षित किया जा रहा है, एक नंबर वहां भी बन सकता है आप लोगों का, दचिंगम नेशनल पार्क। सिंपल सी बात है। इनका फीमेल टू मेल रेशो जो है ना बहुत ज्यादा डिस्ट्रक्ट हो चुका है, ठीक है। आप देखोगे फ्रेंड्स कि जस्ट अ सेकेंड फ्रेंड्स, मैं जो है नेट को यहाँ पर मैं इसमें चेंज कर रहा हूँ आप लोगों का, आप ठीक है, ओके, आई थिंक अब यहाँ पर मैं ये सब कुछ बराबर है इसमें। एक बार कंफर्म कर देंगे क्या आप लोगों के पास में अब सही से आ रहा है वीडियो? हाथ ऊपर करके बता देंगे एक बार जल्दी से सभी लोग, अगर सब कुछ सही से आ रहा है आप लोगों को। ठीक है, चलो ओके, आई थिंक अब सब कुछ सही है यहाँ पर। तो मैं आप लोगों से बता रहा था फ्रेंड्स कि जो मेल टू फीमेल रेशो है वो बहुत ज़्यादा यहाँ पर में स्क्रूड हो गया है, बहुत ज़्यादा। मतलब 200 फीमेल के ऊपर में केवल और केवल आप लोगों को 31 मेल मिलेंगे। तो ये भी एक बहुत बड़ी दिक्कत की बात है यहाँ पर में। हमारे यहाँ इंसानों के अंदर में आ, महिलाओं की कमी है, लेकिन यहाँ पर में पुरुषों की कमी है इन लोगों के अंदर में, कश्मीरी स्टैक के अंदर में। नाउ तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा आप लोगों का? अ, अगर जो ये क्वेश्चन हम लोगों ने देखा था इसके अंदर में अगर हम लोग बात करें, सिंपल सी बात है, प्रोजेक्ट हंगुल 1970 में हुआ था, ये याद रखना आप लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स। अंडर महायान बुद्धिज्म, महायान बौद्ध धर्म के अंतर्गत आपको बताना है इनमें से कौन सा वाला पॉइंट सही है। एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन है, इसी वजह से इंपॉर्टेंट हो जाता है। देखिए जितने भी लोग देख रहे हैं ना, जल्दी जल्दी से लाइक का बटन भी दबा देंगे फ्रेंड्स, ओके। और teaching pariksha को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ताकि आपको फ्यूचर में भी ऐसे ही वीडियोस के नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलते रहे, ओके। चलिए देखिए महायान, अगर मैं बात करूं फ्रेंड्स बुद्धिज्म की, तो आपको याद रखना है कि बुद्धिज्म को दो पार्ट में बांटा जा सकता है। एक तो है आप लोगों का हीनायान, जो ओल्ड वाला था उसको बोलते हैं हीनायान, और जो आप लोगों का नया वाला है उसको बोला जाता है महायान। महायान न्यू वाला जो है इसको बोलते हैं महायान। तो महायान बुद्धिज्म के अंदर में कुछ चेंजेस आपको देखने के लिए मिले थे, जैसे कि बुद्ध की स्टैचूज बननी स्टार्ट हो गई। पहले बुद्ध की स्टैचूज नहीं बनती थी, जो स्टैचू है बुद्धा की, ठीक है, वो नहीं बनती थी पहले, लेकिन यहाँ पर में वो बुद्ध की स्टैचूज बनना स्टार्ट हो गई महायान के अंदर में। नया वाला जो बुद्धिज्म है, न्यू वाला है, ये याद रखेंगे आप लोग नए वाले में, बिल्कुल सही बात है। बोधिसत्व वर नॉट एक्सेप्टेड. देखो बोधिसत्व का मतलब क्या होता है ये भी आप लोग थोड़ा सा याद रख लीजिए, जो भी नए बच्चे हैं। बोधिसत्व का मतलब होता है फ्रेंड्स ऐसा व्यक्ति जिसको ज्ञान की प्राप्ति हो चुकी है, जिसने अपने आप को जो है निर्वाण प्राप्त करवा लिया है।
अगर वो चाहता तो अपनी जिंदगी आराम से अकेले में बिता सकता था, बट उसने क्या चुना, उसने चुना कि मैं और लोगों को शिक्षित करूंगा और लोगों को जो है वो निर्वाण प्राप्त कराने में मदद करूंगा। तो ऐसा कोई व्यक्ति, ठीक है, ऐसा कोई व्यक्ति जिसको ज्ञान प्राप्त हो चुका है, वो चाहता तो अकेले में जिंदगी बिता सकता था, बट फिर भी वो समाज में रहता है और समाज के लोगों की मदद करता है निर्वाण प्राप्त कराने में। ऐसे व्यक्ति को बोधिसत्व कहा जाता है। और बोधिसत्व वाला जो कंसेप्ट है कि कोई व्यक्ति बोधिसत्व बन सकता है, मतलब दूसरों की मदद कर सकता है, ये महायान में एक्सेप्ट किया गया था। बट यहां बोल रहा है कि नॉट एक्सेप्टेड है, ये गलत है आप लोगों का। एक्सेप्ट किया गया था, नॉट नहीं, नॉट वाला गलत हो जाएगा आप लोगों का, ठीक है। तो इसी वजह से ये गलत है क्योंकि महायान में बोधिसत्व एक्सेप्ट किया गया था। एक काम करो आप लोग ना कमेंट बॉक्स में लिख दो, ठीक है, महायान में बोधिसत्व एक्सेप्ट किया गया था, लिख दो कैसे भी, किसी भी तरीके से अपने भाषा में जैसे आप लोगों ने लिखना है लिख दो आप लोग। महायान में बोधिसत्व एक्सेप्ट किया गया था, याद रखना है आप लोगों ने। तो ये वाला आपका गलत होगा तो आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर वन ओनली, ठीक है। केवल पहला वाला सही है, दूसरा वाला गलत है। क्यों गलत है वो मैंने आपको बता दिया। बुद्ध की स्टैचूज, एक एक्स्ट्रा पॉइंट बता रहा हूँ, ध्यान से समझना आप लोग। आप लोग बता सकते हो कि दो ऐसी जगह है जहां पर मैं बुद्ध की मूर्तियां बनने के लिए वो बहुत ज्यादा मशहूर हो गए थे। तो दो जगह ऐसी है जो एनसीईआरटी में भी दिया हुआ है आप लोगों के। एक याद रखना है आप लोगों ने मथुरा, ठीक है, मथुरा, और एक है तक्षशिला। ये दो जगह है ऐसी है जहां पर मैं मूर्तियां बनने में बहुत ज्यादा तेजी देखने के लिए मिली आपको। हीनायान और महायान जब अलग हुए, और हीनायान और महायान कब अलग हुए थे? चौथी बौद्ध परिषद में, फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल के अंदर में अलग हुए थे हीनायान और महायान, बौद्ध धर्म का बंटवारा हो गया था, ठीक है। और ये महायान के अंदर में बौद्ध की स्टेचू बनती थी, मथुरा और तक्षशिला के अंदर में बुद्ध की मूर्तियां बनने में बहुत ज्यादा तेजी देखने के लिए मिलती है हमें। नौवीं पंचवर्षीय योजना किस वर्ष लागू हुई थी? अभी नौवीं पंचवर्षीय योजना इतनी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है भाई? केवीएस 2018 में भी पूछा था ये, केवीएस 2018, ठीक है, पीआरटी के अंदर में पूछा था, और भी बहुत सारे जगह पे पूछा जाता है। ऐसा क्या है नाइन्थ पंचवर्षीय योजना के अंदर में स्पेशल, ऐसा क्या है नाइन्थ वाली में जो इतनी ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये? बहुत बढ़िया। आप लोगों के देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर मैं आंसर्स आने स्टार्ट हो गए आप लोगों के, ठीक है। एक चीज याद रख, एक चीज याद रखनी है आप लोगों ने यहाँ पर में कि नाइन्थ वाली जो पंचवर्षीय योजना है ये जब लागू हुई थी उस समय में भारत की जो इंडिपेंडेंस है उसके 50 साल पूरे हो गए थे। फिफ्टीथ जो ईयर है, ठीक है, ईयर के अंदर में इंडिपेंडेंट इंडिया के फिफ्टीथ ईयर में इसको लागू किया गया था। इसी वजह से ये इंपॉर्टेंट है आप लोगों की। इसको लागू मतलब इसको कब किया गया था? 1997 से लेकर, ठीक है, 1997 से लेकर 2000, ठीक है, दो तक ये चली आप लोगों की। 1997 से लेकर 2002 तक ये चली, ये याद रखेंगे आप सभी लोग, नौवीं पंचवर्षीय योजना। तो 1997 से लेकर 2002 तक ये पंचवर्षीय योजना आप लोगों की चली। पचासवें साल में थी, मतलब पचासवें साल में इसको बनाया गया था, इसी वजह से ये इंपॉर्टेंट है। और इसके अंदर में सोशल जस्टिस जो है उसको बढ़ावा दिया गया कि भाई सभी को एक साथ लेकर चला जाए, इक्वेलिटी को बढ़ावा दिया जाए। तो सोशल जस्टिस एंड इक्वेलिटी।
सोशल जस्टिस, ठीक है, सोशल जस्टिस एंड इक्वेलिटी, इसको बढ़ावा दिया गया, सामाजिक न्याय, न्याय और समानता को बढ़ावा दिया गया था इसके अंदर में, ये भी याद रखना है आप लोगों ने, इसी वजह से ये इंपॉर्टेंट बन जाती है आप लोगों की, ठीक है। याद रहेगा आप लोगों को पांचवी पंचवर्षीय योजना, नौवें नंबर की पंचवर्षीय योजना पचासवें साल के अंदर में हुई थी। नाउ फ्रेंड्स, अब आप लोग यहाँ पर मैं देख सकते हो इसको कि जो पंचवर्षीय योजनाएं हैं पूरी की पूरी आप लोगों की, ये पूरी लिस्ट है उसकी, कितनी टोटल कितनी पंचवर्षीय योजना, योजनाएं हुई है आप लोगों की, टोटल बारह हुई है, ठीक है, ये याद रखेंगे आप लोग, बारह हुई है, जिसमें से यहाँ पर मैं, मैं नाइन्थ वाले के बारे में आप लोगों से बात कर रहा था, ठीक है, नाइन्थ वाले के बारे में। अगर मैं बात करूं आप लोगों से एलपीजी रिफॉर्म्स कब हुआ था, ठीक है, एलपीजी लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन, ठीक है, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन कौन से वाली पंचवर्षीय योजना में हुआ था? तो ये एलपीजी रिफॉर्म्स जो थे फ्रेंड्स आप लोगों के ह्यूमन डेवलपमेंट वगैरह के ऊपर में भी ध्यान दिया गया था उसमें, वो थी आठवीं वाली पंचवर्षीय योजना पीवी नरसिम्हा राव के समय में 1992 से 1997 के बीच में। ये भी एक इंपॉर्टेंट वाला पॉइंट बनता है आप लोगों का, ठीक है, जब भारत ने एक्चुअल में तेजी देखी थी हमारी तरक्की के अंदर में, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, साढ़े सात सौ के करीब लोग देख रहे हैं फ्रेंड्स, पाँच सौ के करीब लाइक हुए। जल्दी जल्दी से आप लोग जो ढाई सौ लोग बचे हुए जल्दी से लाइक का बटन एक साथ दबा देंगे ताकि ऐसे ही मैं मोटिवेशन के साथ में आप लोगों को पढ़ा सकूं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मैं आगे बढ़ते हैं आप लोगों के, आप लोगों को बताना है which of the following sites of Indus valley civilization is not on the bank of river Indus. Sindhu घाटी सभ्यता का निम्नलिखित में से कौन सा स्थल है जो आपको सिंधु नदी के तट पर नहीं देखने के लिए मिलता है, मतलब वो सिंधु नदी के तट पर नहीं है, बताइए आप लोग, सिंधु नदी के तट पर नहीं है वो। बहुत बढ़िया फ्रेंड, देखिए आप लोगों के यहाँ पर मैं आंसर भी आने स्टार्ट हो गए हैं। अगर आप बात करोगे यहाँ पर मैं रोपड़ की, अगर किसी ने भी रोपड़ का नाम सुना है फ्रेंड्स कभी भी, तो ये हमारे भारत में है, पंजाब में, ठीक है, पंजाब के अंदर में है, और पंजाब में से सिंधु नदी तो नहीं बहती, ठीक है, इसको रूपनगर भी बोला जाता है। तो रोपड़ जो है ये एक सिंधु घाटी सभ्यता का एक आ, मतलब वहां पर में आपको सबूत मिलते हैं, रूपनगर भी इसको बोलते हैं, रोपड़ भी इसको बोला जाता है, पंजाब के अंदर में है। और पंजाब में से सिंधु नदी नहीं बहती, जो मेन वाली सिंधु नदी है, बाकी उसकी सहायक नदियां बहती है पंजाब में से, लेकिन सिंधु नदी नहीं बहती। तो ये वाला आप लोगों का आंसर हो जाएगा क्योंकि नहीं पूछा है आप लोगों से, नहीं। चान्हूदारो ये है सिंधु नदी के किनारे पे पाकिस्तान में, मोहनजोदारो है ये, ठीक है, कोट दीजी ये भी फ्रेंड्स पाकिस्तान के अंदर में है और सिंधु नदी के किनारे के ऊपर में बसा हुआ है। मैं आप लोगों को दिखाने की कोशिश करता हूँ, अगर आप यहाँ थोड़ा सा भी आप लोग अगर देख पा रहे हो तो ये मोहनजोदारो दिखेगा आपको, सिंधु नदी के किनारे पे बसा हुआ है मोहनजोदारो, ठीक है। उसके अलावा जो है फ्रेंड्स यहाँ चान्हूदारो आप देख सकते हो, चान्हूदारो ये भी सिंधु नदी के किनारे पे बसा हुआ है चान्हूदारो। और यहाँ पर मैं कोट दीजी आपको दिख रहा होगा, कोट दीजी यहाँ पर मैं आप देखिए कोट दीजी, अरे आजा भाई, चलो कोई बात नहीं, ठीक है, ये यहाँ पर मैं आप लोग देख सकते हो कोट दीजी, ये यहाँ पर मैं दिख रहा है आप लोगों को कोट दीजी, ये है मोहनजोदारो, सिंधु नदी के किनारे पे बसा हुआ है, ये चान्हूदारो है। ठीक है, इसके बाद में यहाँ पर मैं आप लोग देख सकते हो अमरी नाम की एक जगह है, अमरी, अमरी कितने लोगों को दिख रहा है? हाथ ऊपर करके बता दो मेरे को एक बार, दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? दिख रहा है ना? ठीक है, ये अमरी नाम की जगह, ये भी सिंधु नदी के किनारे पे बसा हुआ है। एक आप लोगों को ना एक बोनस पॉइंट बताता हूँ मैं आप लोगों को, बहुत ही इंटरेस्टिंग सा है फ्रेंड्स। एक चीज याद रखना आप लोग, एक ऐसा शहर है सिंधु घाटी सभ्यता का जिसमें दुर्ग नहीं था या सीटाडेल। जितने भी शहर आपको मिले हैं ना, उनमें लगभग ज्यादातर शहरों में दो भागों में उसको बांटा गया था। मतलब एक होता था ऊपरी नगर जिसको बोलते थे दुर्ग, थोड़ी ऊंचाई पर होता था वो, और एक होता था निचला नगर जहां पर में गरीब लोग रहते थे, नीचा इलाका था ये। तो एक इलाका ऊपरी इलाका होता था जिसको दुर्ग या सीटाडेल बोला जाता था। ये चान्हूदारो नाम का जो शहर आप लोग देख रहे हो ना, ये वाला चान्हूदारो, यहां पर में हमें सीटाडेल नहीं मिला है, सीटाडेल नहीं मिला है। तो UPTET के अंदर में क्वेश्चन आया था कि इनमें से कौन सा वाला शहर है जहां सीटाडेल नहीं है। ठीक है, सीटाडेल नहीं है, ऊपरी नगर नहीं है। तो ये चान्हूदारो नाम का जो जगह है वहां पर में आपको सीटाडेल नहीं मिलता है। ठीक है, सीटाडेल या दुर्ग जो ऊपरी इलाका था, थोड़ा सा ऊंचा उठा हुआ इलाका होता था वो, वो नहीं मिलता है आप लोगों को। इसी वजह से बहुत ही इंपॉर्टेंट है चान्हूदारो, सिंधु नदी के किनारे पे बसा हुआ है। मोहनजोदारो भी सिंधु नदी के, कोट दीजी सिंधु नदी के। वही अगर हम लोग बात करेंगे फ्रेंड्स रोपड़ की, तो I think इसके अंदर में हम लोग इस मैप के अंदर में ये यहाँ पर में आप देख सकते हो रोपड़, ठीक है, पंजाब के अंदर में, भारत के पंजाब में रूपनगर, आज रूपनगर के नाम से इसको जाना जाता है। ठीक है, याद रहेगा आपको। अगर मैं ऐसे ही पूछ लूँ आप लोगों से नींद में से उठा के, अरे उठ, अरे चुन्नू मुन्नू मेरे उठ, बताओ रोपड़ कहाँ पर में है, कौन से राज्य में है, तो बता दोगे ना आप लोग? चलो गुड। जी हाँ, गीता यादव जी ने बिल्कुल सही पहचाना है, सही पकड़ा है। वहां से चान्हूदारो से आपको लिपस्टिक का जो है वो मिला है, मतलब उस समय में भी लाली लिपस्टिक आप लोगों की चलती होंगी। देखिए चंदेल शासक थे, उन्होंने कंदारिया महादेव टेम्पल बनाया था, कंदारिया महादेव टेम्पल। ये कौन से राज्य के अंदर में स्थित है, जल्दी से बता दीजिए। एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन मिला है मुझे आप लोगों का। तो देखिए अगर मैं बात करूं फ्रेंड, चोल चंदेल शासक जो थे, चंदेल वंश के शासक थे, उन्होंने कंदारिया महादेव टेम्पल बनाया है। ये आप लोगों को मध्य प्रदेश के अंदर में मिलेगा। ठीक है, मध्य प्रदेश के अंदर में एक जगह है छतरपुर डिस्ट्रिक्ट, छतर छतरपुर डिस्ट्रिक्ट है, छतरपुर डिस्ट्रिक्ट। छतरपुर डिस्ट्रिक्ट में भी एक जगह है खजुराहो, खजुराहो, खजुराहो। तो छतरपुर डिस्ट्रिक्ट के अंदर में खजुराहो नाम की जो जगह है वहां पर मैं आपको कंदारिया महादेव टेम्पल मिलेगा। ये जो कंदारिया महादेव टेम्पल है ये किसने बनाया था, ये भी क्वेश्चन अपने आप में एक इंपॉर्टेंट है क्योंकि एनसीईआरटी में दिया हुआ है। ये जो है फ्रेंड्स ये आपको याद रखना है। ठीक है, कंदारिया महादेव टेम्पल जो एक राजा थे धंगदेव, चंदेल राजा थे धंगदेव, उन्होंने बनाया था धंगदेव, ये याद रखेंगे आप लोग। धंगदेव ने कब बनाया था इन्होंने, ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट बन सकता है, 999, ये भी एनसीईआरटी में दिया हुआ है, इसी वजह से बता रहा हूं आप लोगों को रिवीजन के तौर पर। ठीक है, धंगदेव नाम के राजा ने बनाया था, चंदेल वंश के थे, छतरपुर डिस्ट्रिक्ट मध्य प्रदेश के अंदर में है। वहां पर में भी एक जगह है खजुराहो नाम की, वहां आपको मिलेगा। एक बार लाइक एंड शेयर कर देंगे फ्रेंड्स सभी लोग जल्दी जल्दी से, जितने भी लोग देख रहे हैं, साढ़े आठ सौ के करीब लोग हो चुके हैं हमारे साथ में यहाँ पर में।
लाइक सभी लोगों का हो जाना चाहिए ताकि ऐसे ही और बहुत सारे क्वेश्चन जो है मैं आप लोगों को मोटिवेशन के साथ में पढ़ा सकूँ। तो छतरपुर डिस्ट्रिक्ट है मध्य प्रदेश का, वहां पर मैं आपको कंदारिया महादेव टेम्पल मिलेगा। ये एक आप लोगों का यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है, यूनेस्को साइट्स, ठीक है। नाउ अब एक चीज आप लोगों को बताओ, बोनस आप लोगों के लिए कितने लोग रेडी है इस बोनस के लिए बता दो, तो मैं आप लोगों को बताता हूँ पूरी की पूरी लिस्ट जो इंपॉर्टेंट वाली है, ठीक है। यहां पर मैं आप लोग देखिए, गंगई कोंड चोलपुरम कहां पर में है, मेरे साथ साथ में सभी लोगों को दोहराना है तभी मैं पढ़ाऊंगा। यहां पर मैं सभी लोगों को यहां पर मैं कमेंट करना है, ठीक है। देखो मैं आप लोगों की भलाई के लिए ही बोल रहा हूँ, आप लोगों को याद होगा गंगई कोंड चोलपुरम तमिलनाडु में है, ठीक है। किसने बनाया था ये जगह? तो राजेंद्र वन ने। लिख लो, सभी लोगों को लिखना है, राजेंद्र वन, चोल राजा था, चोल राजा था ये, चोला वंश का राजा था राजेंद्र वन, उसने बनाया था, ठीक है। खजुराहो के टेम्पल चंदेला राजाओं ने बनाए हैं, चंदेला, ठीक है, ये याद रखना है आप लोगों ने, चंदेला वंश के राजाओं ने बनाए हैं। महाबलीपुरम टेम्पल, ठीक है, तमिलनाडु में है महाबलीपुरम, पल्लव राजाओं ने बनाए हैं, पल्लव, पल्लव, पल्लव राजा ने बनाया है इसको, ये भी याद रखना है आप लोगों ने। अगर आप लोग नाम जानना चाहते हो इसका तो वो भी बता देता हूँ मैं आप लोगों को, ठीक है। महाबलीपुरम जो टेम्पल है नरसिंह वर्मन एक ने बनाया था, नरसिंह वर्मन एक ने, ठीक है, नरसिंह वर्मन एक। कोणार्क सन टेम्पल, ठीक है, जल्दी से बताएंगे आप लोग कोणार्क सन टेम्पल किसने बनाया और कौन से राज्य में है? ये उड़ीसा के अंदर में है आप लोगों का, ठीक है। पूर्वी गंगा डायनेस्टी के एक राजा थे, उन्होंने बनाया था। जल्दी बताएंगे आप लोग उनका नाम, क्योंकि अभी थोड़े दिन पहले मैंने आप लोगों को नाम भी बताया था उनका। बताओ जल्दी से, देखते कितने लोगों को याद है। चलिए उसके बाद में ये दिलावर टेम्पल जो है फ्रेंड्स, ये जैन, जैन परंपरा से रिलेटेड है, ये याद रखना है आप लोगों ने। दिलवारा टेम्पल ये आप लोगों को राजस्थान में मिलेगा, दिलवाड़ा टेम्पल राजस्थान के अंदर में है, ठीक है। बादामी केव्स जो है ये कर्नाटक में है, चालुक्य राजाओं ने इसको बनाया था, ठीक है, चालुक्य राजाओं ने। ये भी एक इंपॉर्टेंट है, एग्जाम के अंदर में पूछा जाता है आप लोगों से, तो प्लीज इस पॉइंट को याद रखिए आप सभी लोग। हो सकता है कभी भी किसी भी तरह से आप लोगों को ये क्वेश्चन आप लोगों से पूछ ले। जी हाँ, नरसिंह देव नाम के एक राजा थे, नरसिंह देव टू, उन्होंने बनाया था, गंगा वंश के राजा थे वो, ठीक है, पूर्वी गंगा वंश के राजा, ओके। कोणार्क सन टेम्पल उड़ीसा में आप लोगों को मिलेगा। एक क्वेश्चन है आप लोगों का, इसका आंसर कीजिए जल्दी से आप सभी लोग, जितने भी लोग देख रहे हैं जल्दी जल्दी से आंसर करते जाएंगे, साढ़े आठ सौ से ज्यादा लोग देख रहे हैं। देखिए तीन मेन फैक्टर्स है पॉपुलेशन चेंज के। मान लीजिए आप किसी एक इलाके में रहते हो, वहां पर में पॉपुलेशन चेंज आप लोगों को देखने के लिए मिलती है, तो ये पॉपुलेशन चेंज होने का मुख्य कारण क्या हो सकते हैं, तीन मेन कारण क्या है आप लोगों के? जी हाँ, मैं आपको बता दूं, बिहार के लिए आप लोगों का जो है फ्रेंड्स उसकी तैयारी हो चुकी है। आप लोग जितने भी लोग बिहार के लिए पढ़ना चाहते हैं और एक्सपर्ट गाइडेंस चाहते हैं teaching pariksha से, बिल्कुल एकदम पॉइंट टू पॉइंट और आपको इन डेप्थ पढ़ाया जाए, बिल्कुल बीपीएससी के जितने भी पेपर्स हुए हैं उन सारे पेपर्स के साथ में आप लोगों को पढ़ाया जाए, तो आप लोग जो है फ्रेंड्स आज ही seven six one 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 zero one one zero one इस नंबर के ऊपर में कॉल करके आप लोग जानकारी हासिल कर सकते हो, ठीक है। चलिए, तो तीन मेन जो फैक्टर है फ्रेंड्स आप लोगों के, एक तो है जन्म हुआ किसी का, भाई बहुत सारे बच्चे पैदा हो गए, कोरोना के अंदर में हुए थे, आप लोगों को पता है, है ना, बहुत सारे खाली बैठे थे लोग, ठीक है, तो बर्थ हुई, या मान लो किसी की बहुत सारी डेथ हो गई, बहुत महामारी वगैरह फैल गई, उसके कारण हो सकता है जन्म। और एक होता है फ्रेंड चेंज का, जो चेंज होती है, माइग्रेशन, ठीक है। मान लो कि एक जगह पे आप लोग रहते थे सारे के सारे लोग, ओके, और अचानक से सारे के सारे लोग माइग्रेट होकर दूसरी जगह चले गए, तो जनसंख्या में यहाँ पर में चेंज हो जाएगा। आधे लोग भी अगर मान लो यहाँ से चले गए, ठीक है, तो जनसंख्या में यहाँ पर में चेंज आपको देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। तो ये याद रखना है आप लोगों ने, माइग्रेशन, माइग्रेशन जो है वो भी आप लोगों का एक है, प्रवास। तो प्रवास, जन्म और मृत्यु, ये बेसिकली जो है वो पॉपुलेशन चेंज के लिए जिम्मेदार होता है आप लोगों का, ये याद रखना है, माइग्रेशन, ठीक है। अब ये माइग्रेशन के दो प्रकार होते हैं, इमिग्रेशन और एमिग्रेशन। तो एक ही चीज को दो बार लिखे कोई मतलब नहीं है ना, तो माइग्रेशन यहाँ लिख दिया, बर्थ और डेथ, ये तीन चीजें आप लोगों को याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। लिख दो एक बार कमेंट बॉक्स के अंदर में ताकि याद हो जाए आपको। ये एनसीईआरटी में दिया हुआ है आप लोगों का, ठीक है, एनसीईआरटी में दिया हुआ पॉइंट है पॉपुलेशन चेंज, ये सेम यही लाइन लिखी है, ठीक है। अलग अलग समय पे अलग अलग पॉपुलेशन चेंज आपको देखने के लिए मिलता है, और तीन जो मुख्य कारण है वो है एक माइग्रेशन, प्रवासन या प्रवासन, ठीक है, बर्थ, जन्म हुआ है या डेथ हुई है, तो इसके कारण आपको पॉपुलेशन चेंज देखने के लिए मिलता है अलग अलग इलाकों में। सर सब हंस क्यों रहे हैं पता नहीं यार, मुझे भी नहीं समझ में आ रहा क्यों हंस रहे हैं यहाँ पर में सब लोग, ठीक है। वो सबको अपना अपना बात, अपनी अपनी चीज़ें याद आ गई होंगी ना उस समय कि हाँ यार कोरोना काल चल रहा था, ये भी घर पे ही थे, सही बात है, वो जा नहीं रहे थे, मेरे वाले तो नहीं थे, उनकी तो ड्यूटी थी आ, पुलिस में है ना वो, तो उनको जाना पड़ता था। मैं पता नहीं क्यों हंस रहे लोग यार, समझ में नहीं आ रहा, होगा कुछ रीज़न। असो आइए इधर में, सिंधु घाटी सभ्यता का निम्नलिखित में से कौन सा स्थान भारत में स्थित नहीं है? अब उन्होंने पूछा कि क्यों हंस रहे सब, तो मैं वही बोला कि सबको अपना अपना जो भी है वो याद आ रहा होगा, नॉस्टैल्जिया। सिंधु घाटी सभ्यता का निम्नलिखित में से कौन सा स्थल भारत में स्थित नहीं है? लोथल, बनावली, धोलावीरा, हड़प्पा, ठीक है, बताओ। तो देखो फ्रेंड्स, अगर मैं बात करूं लोथल की, तो लोथल कौन से राज्य में, ये आप लोगों को कमेंट करके बताना है। सभी लोग कमेंट करके बताएंगे यहाँ पर मैं कि लोथल कहाँ पर मैं आप लोगों का, ठीक है। बनावली बहुत इंपॉर्टेंट, आप लोग बताएंगे मुझे कहाँ पर मैं है। धोलावीरा, ठीक है, भारत में है, कहाँ है बताएंगे। हड़प्पा जो है फ्रेंड्स, ये याद रखना है, ये आप लोगों का भारत में नहीं है, ये पाकिस्तान में है, ठीक है, पाकिस्तान में है। कौन सी रिवर के किनारे पे बसा हुआ है ये आप लोग मेरे को बताना, रिवर के किनारे पे, ठीक है, कौन सी रिवर के किनारे पे बसा हुआ है ये भी आप लोग बता सकते हो। इंपॉर्टेंट पॉइंट एग्जाम में पूछा जा सकता है। 870 के करीब हो चुके हैं फ्रेंड, 600 ज्यादा लाइक हो गए, जल्दी जल्दी से 900 क्रॉस करवाना है आप लोगों ने आज, ठीक है। तो ये आप बताएंगे लोथल, आप लोगों को आंसर करना है सभी लोग मेरे साथ साथ में, मेरे बताने के पहले सभी लोगों का यहाँ पर मैं आ जाना चाहिए आप लोगों का। लोथल जो है फ्रेंड्स आप लोगों को याद रखना है गुजरात में है, ठीक है, गुजरात में। बनावली आप लोगों को हरियाणा में मिलेगा, हरियाणा के अंदर में, ठीक है। धोलावीरा आप लोगों को फिर से गुजरात के अंदर में मिलेगा। और वही हड़प्पा की बात करूँ तो हड़प्पा भारत में नहीं है, आज पाकिस्तान में है, और ये रावी नदी के किनारे पर है, रावी। और ये सबसे पहला था, फर्स्ट था जिसको, फर्स्ट था जिसको डिस्कवर किया गया था। कौन से साल में किया गया था? तो 1922 में किया गया था आप लोगों को, 1921 के अंदर में किया गया था आप लोगों का, ये याद रखना है, 1921 के अंदर में, ठीक है। सबसे पहला जो इलाका जहां जिसको डिस्कवर किया गया था वो था 1921 के अंदर में हड़प्पा।
ठीक है, तो ये हड़प्पा जो है आप लोगों का पाकिस्तान के अंदर में, बहुत बढ़िया। ठीक है, ये यहाँ देख सकते हो रावी नदी के किनारे पर बसा हुआ है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं। स्थायी बंदोबस्त लागू होने के समय बंगाल का गवर्नर जनरल कौन था? स्थायी बंदोबस्त, परमानेंट सेटलमेंट जब लागू हुआ उस समय बंगाल का गवर्नर कौन था? और मुझे आप लोगों से ईयर भी चाहिए, उसका ईयर कौन सा है, ठीक है। इसको एक और नाम से जाना जाता है, ठीक है, वो भी आप बताओगे मुझे, ठीक है। एक क्या दो नाम से और जाना जाता है उसको, वो भी बता दो आप लोग मुझे। देखिए अगर मैं ईयर की बात करूँ फ्रेंड्स, तो ये हुआ था आप लोगों का 1793 के अंदर में। कौन से इलाके में हुआ था वो आप लोग बताएंगे, एरिया कौन सा था ये आप लोग बताना, क्योंकि ये भी क्वेश्चन बन सकता है। स्थायी बंदोबस्त की बात हो रही है, परमानेंट सेटलमेंट। तो परमानेंट सेटलमेंट जो है फ्रेंड्स, चार्ल्स कॉर्नवालिस ने इसको लागू किया था। कब? कब? 1793 के अंदर में। लिखते जाओ आप सभी लोग, कमेंट में सबके आंसर्स आते रहने चाहिए, मुझे आप लोगों का सबका चाहिए यहाँ पर मैं कंट्रीब्यूशन। जो बच्चा कंट्रीब्यूट नहीं करेगा यहाँ पर मैं, उसका ठीक से विकास नहीं होगा। कल जाके अपने बच्चों को, जब छोटे-छोटे बच्चे होंगे मान लीजिए, और कुछ लड़कों की बात करो, मैं लड़कियों की भी बात करो कि कोई मुसीबत आएंगी, कोई आएंगी, और क्या बोलोगे उस समय में कि जब danish sir पढ़ा रहे थे, जब danish sir बोल रहे थे कि करो, अपना पूरा वो जोश लगा के पढ़ा रहे थे, उस समय बेटा मैं ना मस्ती कर रही थी, अपनी पोगो देख रही थी मैं उस समय, या पोगो देख रहा था मैं, ठीक है, और उस समय पढ़ाई नहीं कर रहा था, उस समय मैं, मैं एक्टिविटी नहीं दिखा रहा था जब मेहनत का समय था तब, ठीक है। तो मेहनत करनी है अभी, मैं इसीलिए मैं आप लोगों को बता रहा हूं कि आज का जो दर्द है ना, वही आपको कल जो है वो आगे लेकर जाएगा, बाकी लोगों से स्ट्रांग बनाएगा आपको। तो चार्ल्स कॉर्नवालिस थे, ये 1793। एरिया आप लोगों ने बता दिया फ्रेंड्स, बंगाल, बिहार और उड़ीसा, बंगाल, बिहार और उड़ीसा, ये याद रखना है आप लोगों ने। स्थायी बंदोबस्त को आप लोग जमींदारी भी बोलते हो, जमींदारी सेटलमेंट भी बोला जाता है, ठीक है, जमींदारी सेटलमेंट, क्योंकि इसमें जमींदार, स्थायी बंदोबस्त के अंदर में जमींदारों को नियुक्त किया गया था। एक और नाम है इसका, इसको इस्तमरारी भी बोला जाता है, इस्तमरारी, इस्तमरारी सिस्टम भी बोलते हो आप लोग इसको, ठीक है। वहां पर मैं लोकल लैंग्वेज में इसको इस्तमरारी सिस्टम भी बोला जाता था, ये याद रखना है आप लोगों ने। इंपॉर्टेंट है, एग्जाम के अंदर में पूछ सकते हैं, जमींदारी सेटलमेंट, स्थायी बंदोबस्त या परमानेंट सेटलमेंट, इस्तमरारी सेटलमेंट, एक ही बात है ये आप लोगों की। बंगाल, बिहार और उड़ीसा के अंदर में हुआ था, चार्ल्स कॉर्नवालिस 1793, इंपॉर्टेंट वाले पॉइंट्स आप लोगों के, ठीक है। नाउ ये इस इलाके के अंदर में इसको लागू किया गया था, ये याद रखना है आप लोगों ने। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा प्रशांत महासागर के संबंध में सही नहीं है, ठीक है। प्रशांत महासागर एनसीईआरटी के अंदर में आप लोगों को दिया हुआ है फ्रेंड्स, पैसिफिक ओशियंस के बारे में। जैसे मैंने कल आप लोगों को बताया था कि एस शेप का कौन सा है, एस शेप का जो ओशियन है आप लोगों का वो है आपका अटलांटिक ओशियन, ठीक है। तो वैसे ही फ्रेंड्स अलग अलग पॉइंट्स आप लोगों को दिए हुए वो मैं आपको करवा रहा हूँ, ध्यान से देखिए आप लोग। प्रशांत महासागर के बारे में बात हो रही है यहाँ पर मैं, यहाँ ये जो है आप लोगों का चार महाद्वीपों से घिरा हुआ है, ऑस्ट्रे, एशिया, ऑस्ट्रेलिया, नॉर्थ और साउथ अमेरिका। सही बात है ये ये बिल्कुल सही है। आपसे गलत वाला पूछा है, सही नहीं है, वो देखते हैं हम लोग। ठीक है, मैं पहले यहाँ पर मैं मिटा देता हूँ, कोई बात नहीं यहाँ पर मैं, नहीं तो पता चले आप इसी को आंसर लगा लो। Pacific Ocean is perfectly oval in shape, perfectly oval है, ओवल मतलब ऐसा परफेक्टली ओवल शेप का है वो, ऐसा है क्या? आप लोग बताएंगे मुझे, अंडाकार है। Mariana Trench the deepest part of the earth lies in the Pacific Ocean. Mariana Trench कहाँ पर मिलेगा आप लोगों को, जो सबसे गहरा पॉइंट है, बिल्कुल सही बात है, आपको इसी में मिलेगा। Pacific Ocean is the largest ocean, ये भी बिल्कुल सही बात है, सबसे बड़ा ओशियन है। तो बात क्या आ जाती है आप लोगों की, ये वाली, ठीक है, ये वाली, क्योंकि ये ओवल शेप का नहीं है, ये सर्क्यूलर शेप का है, सर्क्यूलर, ये याद रखना है आप लोगों ने, सर्क्यूलर शेप का है। ऐसे छोटे छोटे पॉइंट्स के अंदर में आप लोगों को फंसाया जा सकता है। अटलांटिक ओशन एस शेप का है, हम लोगों ने देखा था कि इंडियन ओशन ट्रायंगुलर शेप का है, ठीक है, इंपॉर्टेंट वाला पॉइंट है जो आप लोगों को बता रहा हूं मैं, याद रखना है आप लोगों ने, ठीक है। चलिए, तो ये इंपॉर्टेंट वाला पॉइंट था। ये सर्कुलर शेप आप देख सकते हो फ्रेंड्स की यहाँ पर मैं दिखाया गया और एनसीईआरटी में साफ साफ लिखा हुआ भी है, Asia, Australia, North America, South America, उससे घिरा हुआ है ये, दुनिया का सबसे बड़ा है और पूरे दुनिया का वन थर्ड एरिया जो है, सरफेस एरिया, अकेला इसके पास में है। पूरे दुनिया का एक तिहाई हिस्सा अकेला ये अपने पास में रखता है, ये भी आप लोगों को याद रखना है, इंपॉर्टेंट पॉइंट एग्जाम के अंदर में पूछा जा सकता है, ठीक है। चलिए नाउ यहां पर मैं आप लोग देखेंगे फ्रेंड्स, ये एस शेप का है आप लोगों का अटलांटिक ओशन, इंपॉर्टेंट। नाउ निम्नलिखित में से कौन सा भारत और विश्व का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान है, नेशनल पार्क? पूरे दुनिया का और भारत का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको तो सुपर डुपर इंपॉर्टेंट मार्क करो आप लोग, ठीक है, इंपॉर्टेंट मार्क करो। और मेरे को आप लोग राज्य भी बताएंगे कौन से राज्य के अंदर में वो स्थित है, ठीक है, कौन सा राज्य है जहां पर में वो स्थित है, ये बताना है आप लोगों ने। सभी लोगों के कमेंट्स में आंसर आने चाहिए। कौन सी वाली लेक है जिसके ऊपर में आप लोगों को ये देखने के लिए मिलेगा? वेरी गुड। देखिए फ्रेंड्स, अगर मैं बात करूं विश्व का एकमात्र तैरता हुआ, ठीक है, राष्ट्रीय उद्यान या नेशनल पार्क, ये आप लोगों को मिलेगा काइबुल लामजाओ नेशनल पार्क। ये कौन सी वाली लेक पर है, कौन सी लेक पर है, अगर ये क्वेश्चन आ जाए आप लोगों से तो ये है लोकटक लेक, लोकटक, लोकटक लेक जो है आप लोगों की, लोकटक लेक कौन से राज्य में है लोकटक लेक? लोकटक लेक आप लोगों को मिलेंगी मणिपुर के अंदर में। अब देखो कितने क्वेश्चन आप लोगों के यहाँ पर में कवर हो गए। आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि लोकटक लेक कहाँ है, मैं आपसे पूछूंगा लोकटक लेक कहाँ पर में, आप लोग आंसर लगाना कि मणिपुर में है, ठीक है, ये आप लोगों से पूछा जाएगा। दुनिया का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान काइबुल लामजाओ नेशनल पार्क, ठीक है, कहाँ पर में है? लोकटक लेक के ऊपर में है। काइबुल लामजाओ नेशनल पार्क कौन से राज्य में है? मणिपुर के अंदर में है। तो आपने देखा यही के यही आप लोगों के चार पांच क्वेश्चन यही के यही बन गए आप लोगों के, ठीक है, ये याद रखना इंपॉर्टेंट है। अब फ्रेंड्स, अब बात निकली है तो थोड़ा दूर तक जाएंगी, मैं आपको बाकी की भी बता ही देता हूँ। यहाँ पर मैं नागरहोल नेशनल पार्क आप लोगों का कहाँ पर में है? नागरहोल नेशनल पार्क, तो ये आप लोगों का कर्नाटका में है, कर्नाटका, नाटका, ठीक है, Karnataka, okay, Nagarhole national park आप लोगों का। इसके अलावा दचीगम नेशनल पार्क जिसने बता दिया ना भाई उसको मान जाऊंगा मैं। दचिंगम नेशनल पार्क मेरे को एक एक बच्चे से चाहिए, और कमेंट में ना आग लगा दो दचिंगम नेशनल पार्क की। मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया दचिगम नेशनल पार्क, इसलिए बोलता हूँ पूरा लेक्चर देखा करो, स्टार्टिंग से आया करो, ठीक है। लाइक कर देना फ्रेंड्स अगर आप लोगों को लग रहा है कि जी हाँ आप लोगों को यहाँ पर में मदद हो रही है, ठीक है। तो दचिगम नेशनल पार्क जो है ये आपको मिलेगा जम्मू एंड कश्मीर के अंदर में, जम्मू कश्मीर के अंदर में मिलेगा। और यहाँ पर में आपका क्या संरक्षित किया जा रहा है, हंगुल को संरक्षित किया जा रहा है। प्रोजेक्ट हंगुल कब चलाया था हम लोगों ने? प्रोजेक्ट हंगुल, प्रोजेक्ट हंगुल हम लोगों ने चलाया था, जल्दी बताओ आप लोग, ठीक है, 1970 के अंदर में चलाया था, ठीक है। देखो पूरी की पूरी लिंक बन गई है, 900 क्रॉस हो गए, कॉन्ग्रेचुलेशन आप सभी लोगों को फ्रेंड्स, ठीक है, कॉन्ग्रेचुलेशंस। जल्दी से लाइक भी कर देंगे यार, लाइक का भी बटन दबा दो जल्दी जल्दी से, और सभी लोग live आया करो दचिगम नेशनल पार्क, ठीक है। बाल फाकरम नेशनल पार्क कहाँ पर मैं आप लोगों का? बाल फाकरम, तो ये मेघालय के अंदर में, ठीक है। अरे बाल फाकरम, बाल, ठीक है, बाल किसके अच्छे है? मेघा के बाल बहुत अच्छे हैं, मेघा लड़की है, मेघा लाया, ठीक है, मेघा उसने लाया, क्यों उसने मेघा को लाया था? क्योंकि उसके बाल बहुत अच्छे थे, ठीक है। तो मेघालय में बाल फाकरम याद रख लेना आप लोग। या मेघ, मेघा में से जब बारिश हो रही थी तो बाल उसके गीले हो गए, तो कुछ भी याद कर लो यार। बाल फाकरम नेशनल पार्क जो है आप लोगों का मेघा के अंदर, मेघालय के अंदर में है, सिंपल सी बात है, आराम से आप लोग कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, कोई आप लोगों को समस्या इसके अंदर में नहीं आने वाली है, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मैं आगे बढ़ने से पहले फ्रेंड्स मैं आप लोगों को जो, जो है वो दिखा दूं, काइबुल लामजाओ नेशनल पार्क इस तरीके से जो है तैरता हुआ नेशनल पार्क है आप लोगों का। आ, कौन से राज्य के अंदर में है आप लोग लिखो जल्दी से, मणिपुर के अंदर में, ये याद रखना मणिपुर के अंदर में। नाउ नेक्स्ट पॉइंट आप लोग देख सकते हो, ये आप लोगों के इंपॉर्टेंट वाले नेशनल पार्क की लिस्ट है। ऐसे पढ़ना चाहते हो ना, हाथ ऊपर करके बता दो जल्दी से, और सभी लोगों को कमेंट में आंसर करना है। और जिन लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कर दो, ठीक है, और अपने दोस्तों के साथ में जहां जहां शेयर कर सकते हो वहां पर मैं शेयर कर देंगे आप सभी लोग। तो नागरहोल जो है फ्रेंड्स यहाँ पर मैं बता दिया, दचिंगम बता दिया, बालफाकरम बता दिया आपको, काइबुल लैमजो भी बता दिया। सलीम अली नेशनल पार्क ये आप लोगों को कल याद करके आना है, और नौकरेक आप लोगों को याद करके आना है, ठीक है, नौकरेक, ठीक है। वो मेघा को लेकर आया था, ठीक है, क्योंकि उसके बाल बहुत अच्छे थे, लेकिन उसने उसको नौकरानी बना के रख दिया। भाई नौकरानी बनाने के लिए आया था क्या तूने उसको? उसके बाल अच्छे थे, तेरे को दिल आ गया उसका वहां पर में उस पर, लेकिन उसको नौकरानी बना के रख दिया उसने, नौकरेक नेशनल पार्क के अंदर में उसको रख दिया। क्या बात है यार ये, अरे वो इंसान है, ये शादी करके लाया, अर्धांगिनी है तेरी, ठीक है, दिन का आधा रास्ता तय करती है रात, फिर भी दिन सुनता नहीं उसके मन की बात, ठीक है, नौकरानी बना के रख दिया उसको वहां पर में, बस खाना बना रहा है, लाओ एक रोटी और लाओ, दो रोटी और लाओ, ठीक है, आज ये बना दो, आज वो बना दो। कमाल है यार मेघा बेचारी, ठीक है, बाल अच्छे थे इसलिए ला लिया था उसको, अब नौकरानी बना के रख दिया। क्या होगा इस समाज का। फतवा आलमगिरी ये बताना है आप लोगों ने friends, a digest of Muslim laws was written during the period of which of the following. जो बच्चा रोज लेक्चर देखता है उसके लिए बहुत आसान हो जाएगा, जल्दी बताइए आप लोग, ठीक है। देखिए 900 से ज्यादा लोग देख रहे हैं फ्रेंड्स, 750 के करीब लाइक्स है, अभी भी जल्दी से लाइक का नंबर बढ़ा देना है, इसी से मोटिवेशन मिलता है।
जल्दी जल्दी से बताते जाएंगे आप लोग, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना है जितने भी लोग देख रहे हैं सभी लोग। देखिए अगर मैं बात करूं फ्रेंड्स फतवाए आलमगीरी, आलमगीर किसका नाम था भाई लोग, आप लोग बताओ आलमगीर किसका नाम था? आप ही लोगों को बताया था मैंने औरंगजेब का, ठीक है, औरंगजेब कल ही बताया था ना, जल्दी हाथ ऊपर करके बता देंगे जितने लोगों को याद आ रहा है कि जी हाँ सर बताया था, हाथ ऊपर कर देंगे जल्दी से। औरंगजेब का नाम था, तो औरंगजेब के समय में बना था फतवाए आलमगीरी, ठीक है, फतवाए आलमगीरी, ये याद रखना है आप लोगों ने। इवन आलमगीर से रिलेटेड जो भी पॉइंट आते हैं ना आप लोगों के, वो याद रखना है आप लोगों ने कि आलमगीर या ऐसा कुछ भी आता है आप लोगों का तो वो इससे रिलेटेड है, ठीक है, आप लोगों का औरंगजेब से रिलेटेड है आप लोगों का, ठीक है। इस तरीके से आप लोगों को याद रखना है क्योंकि कोई भी क्वेश्चन हो सकता है एग्जाम के अंदर में आप लोगों से पूछ ले, ठीक है, फतवा आलमगिरी वगैरह वाला इस तरीके का कोई भी क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जा सकता है। बाकी और भी जो क्वेश्चन है वो आप लोगों को मैं ऑब्वियसली बात है आगे मैं कराऊंगा भी आप लोगों को। ओके, आलमगीर नामा नाम की एक पुस्तक थी, वो भी किससे रिलेटेड है? अगर ये क्वेश्चन आ जाए आप लोगों से, आलमगीर नामा नाम की पुस्तक किसकी है, तो वो भी आप लोगों को याद रखना है कि औरंगजेब से रिलेटेड है, मोहम्मद काजिम ने उसको लिखा था। आलमगीर नामा, आलमगीर नामा, औरंगजेब ने खुद ने तो लिखा नहीं था पुस्तक, मोहम्मद काजिम ने लिखा था उसको, मोहम्मद काजिम, ठीक है। काजिम को क्यू भी लिखते हैं कई बार और के भी लिखते हैं, तो मोहम्मद काजिम, ये याद रखना है आप लोगों ने, इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछते हैं आप लोगों से। नाउ नाउ फ्रेंड्स, विक्रमशिला यूनिवर्सिटी की स्थापना और नालंदा यूनिवर्सिटी का पुनरुत्थान, ध्यान से समझना आप लोग। विक्रमशिला यूनिवर्सिटी बनाई थी और नालंदा यूनिवर्सिटी की रिपेयरिंग करवाई थी उसने, ठीक है, उसको रिवाइव किया था किसने, जल्दी बताइए आप लोग। विक्रमशिला यूनिवर्सिटी को बनाने का और नालंदा यूनिवर्सिटी को रिवाइव करने का श्रेय किसको दिया जाता है? तो ये दोनों जो श्रेय है फ्रेंड्स, विक्रमशिला यूनिवर्सिटी सबसे इंपॉर्टेंट आप लोगों को याद रखना है, बिहार में है, ठीक है, बिहार में, ठीक है। और ये बनाया था आपके, ठीक है, वासुदेव ने, गोपाल में, श्रीगुप्त ने या नन ऑफ दीज ने, किसने बनाया था जल्दी से बताइए आप लोग, आंसर क्या होगा इसका? श्रीगुप्त लोग बोल रहे हैं, श्रीगुप्त कहाँ से आ गया भाई, श्रीगुप्त कहाँ का था? आप लोगों को पता होना चाहिए कि श्रीगुप्त जो है वो गुप्त वंश का फाउंडर था आप लोगों का, ठीक है। तो जितने भी लोग देख रहे हैं मैक्सिमम लोगों का गलत है, कुछ लोग हैं गिने चुने जो आंसर लगा रहे हैं, ठीक है। ये बनाया था धर्मपाल ने, धर्मपाल ने, जो पाल वंश का राजा था, पाल वंश का राजा, पाल, ठीक है, वंश का राजा था धर्मपाल, ओके, गोपाल का बेटा, गोपाल का बेटा, ठीक है, ये याद रखना है। तो वासुदेव नहीं है, गोपाल ने नहीं बनाया था, श्रीगुप्त तो बिल्कुल नहीं हो सकता, तो आंसर आपका होगा none of these. None of these में भी आंसर होगा आपका धर्मपाल। सभी लोग लिखेंगे, मेरे को हर एक बच्चे से यहाँ पर मैं कमेंट में चाहिए, live देख रहे हो ऑफलाइन चाहिए, मेरे को अभी के अभी आप लोगों से लिख कर चाहिए यहाँ पर, ठीक है, अभी के अभी लिख कर चाहिए मुझे आप लोगों से, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। विक्रमशिला यूनिवर्सिटी बिहार में है, ठीक है, धर्मपाल ने बनाई थी, पाल वंश के राजा थे। नालंदा विश्वविद्यालय जो कि कुमार गुप्त ने बनाया था बहुत पहले, उसको रिवाइव किया था, उसको रिपेयरिंग करवाई और वापस से उसको शुरू करवाया था धर्मपाल ने। याद रखना आप लोग, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एग्जाम के अंदर में पूछते हैं आप लोगों से, ठीक है, धर्मपाल।
नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं आप लोगों के फ्रेंड्स। इनाम गांव जिस नदी के किनारे पर स्थित है वह नदी कौन सी है? जल्दी से बता दो आप लोग एकदम फास्ट, ताकि हम लोग आगे बढ़ सके। तो इनाम गांव जिस नदी के किनारे पे बसा हुआ है, पेन्नार, सुवर्ण, ठीक है, घोड़, माही, कौन सी नदी के किनारे पे बसा हुआ है? इनाम गांव। तो इनाम गांव जो है फ्रेंड्स याद रखना आप लोग, घोड़ नदी के किनारे पे बसा हुआ है। ये घोड़ नदी बाद में जाकर किसमें मिल जाती है? घोड़ नदी किसमें जाकर मिलती है? क्योंकि ये भी क्वेश्चन बन सकता है आप लोगों से, हर एक क्वेश्चन जो आप लोगों से बन सकता है वो मैं आप लोगों को करवा रहा हूँ। घोड़ नदी जो है फ्रेंड्स आप लोगों को याद रखना है, ये फाइनली जाकर भीमा में मिलती है, भीमा नदी में। अच्छा एक और एक्स्ट्रापोलेट करते हैं इस क्वेश्चन को हम लोग, भीमा फिर किसमें जाकर मिल जाती है? तो भीमा जो है ये जाकर मिल जाती है कृष्णा नदी के अंदर में, कृष्णा नदी में। अच्छा चलो और एक्स्ट्रापोलेट करते हैं, कृष्णा कहाँ जाकर मिलती है ये आप लोग बता देंगे मुझे, देखते कितने लोग आंसर कर पाते हैं, ठीक है। तो घोड़ नदी का पानी भीमा में जाता है, भीमा का पानी कृष्णा में जाता है, कृष्णा का पानी कहाँ चला जाता है ये आप लोग बता देंगे मुझे कमेंट करके। देखिए कितने लोग आंसर कर पा रहे हैं यहाँ। बहुत बढ़िया फ्रेंड्स, आप लोगों के आंसर्स आने स्टार्ट हो गए हैं, ठीक है। बंगाल की खाड़ी के अंदर में जाकर मिलती है, बंगाल की, बंगाल की खाड़ी, बे ऑफ बंगाल के अंदर में जाकर मिलती है कृष्णा नदी आपकी। चलो गुड, तो आंसर इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, इनाम गांव। ये कौन से राज्य में है ये भी क्वेश्चन बन सकता है, स्टेट इनाम गांव, इनाम गांव महाराष्ट्र में है। ये एक जो है फ्रेंड्स चालकोलिथिक समय काल की एक जगह है आप लोगों की, नियोलिथिक चालकोलिथिक समय काल की एक जगह है जहां पर में इंसानों को उत्तर के तरफ में सर रख के दफनाया जाता था। मान लो ये हमारा राजू है, ये मर गया, फिर से मर गया राजू, इनाम गांव आता है, राजू मर जाता है, नॉर्थ की तरफ में सर रख के दफनाया जाता था, ये याद रखना। नाउ कावेरी बेसिन भारत के तमिलनाडु, कर्नाटक और कौन से राज्य में से जाती है? देखो बेसिन का मतलब क्या होता है वो समझाने के लिए ये क्वेश्चन लिया है, और इसके इस क्वेश्चन के लिए मैं जो है आभा जी का भी बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूँगा यहाँ से कि उन्होंने इस क्वेश्चन को सजेस्ट किया यहाँ। तो बताइए कावेरी बेसिन भारत में, भारत के तमिलनाडु, कर्नाटक और ब्लैंक राज्य में से जाती है। देखिए तमिलनाडु और कर्नाटक के बीच में तो कावेरी जल विवाद है ही, लेकिन फ्रेंड्स बेसिन का मतलब होता है कि नदी और उसकी सहायक नदियों के द्वारा घेरा गया इलाका। ये जो पूरा इलाका होता है ना, ये नदी है मान लो मेन वाली, ये मेन नदी है, उसमें और उसके सहायक नदियों का जो एरिया होता है उसको बेसिन बोला जाता है। तो तमिलनाडु, कर्नाटक और केरल में भी फैला हुआ है कुछ इलाका उसका, केरल के अंदर में। मैं दिखाता हूँ कैसे आपको मैप के जरिए। देखिए ये है कावेरी नदी, भाई कैसे दिखाई इसको, ये है कावेरी नदी, आप देख रहे हो यहाँ पर मैं, ये कावेरी नदी है, ये देखिए आप लोग कावेरी नदी, ठीक है। तो तमिलनाडु कर्नाटक से निकलती है, तमिलनाडु के थ्रू होते हुए चली जाती है, लेकिन इसका कुछ हिस्सा जो है फ्रेंड्स केरल से भी निकलता है इसका। देखिए यहाँ से ये नदी निकली, केरल से निकली है, ये नदी देखिए यहाँ से केरल से होते हुए जाकर फिर मिल गई है यहाँ पर में, ठीक है। यहाँ पर में देखिए ये नदी केरल से निकली हुई है, ये यहाँ पर में आप देखोगे ये नदी केरल से निकली हुई है। तो केरल में भी इसका बेसिन है थोड़ा सा, ठीक है। मुहान या आप लोगों का जो आ, उसका क्षेत्र बोला जाता है, नदी क्षेत्र आपका, वो आप लोगों को यहाँ पर में केरल में भी देखने के लिए मिलेगा। तो कर्नाटक और तमिलनाडु में तो है ही, बट कुछ एरिया इसका या उसकी कुछ सहायक नदियाँ केरल से भी निकलती है, इसी वजह से इसका आंसर जो है आप लोगों का आ, केरल हो जाएगा इसका, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया। तो केरल, तमिलनाडु और कर्नाटक, इन तीन इलाकों के अंदर में ये फैला हुआ है। 925 लोग हो चुके हैं, बहुत बढ़िया। अब इस क्वेश्चन का आंसर जिसने कर डाला उसकी लाइफ झिंगा लाला। Who of the following compiled Alamgir Nama? Alamgir Nama नाम की पुस्तक जो है वो किसने लिखी है? जो औरंगजेब के ऊपर में लिखी गई पुस्तक है। ऑब्वियस सी बात है, आलमगीर किसका नाम था? आलमगीर औरंगजेब का नाम था। अब तो आप लोगों को बिल्कुल याद हो गया होगा आलमगीर किसका नाम है, ठीक है। तो आलमगीर नामा औरंगजेब के समय की है। औरंगजेब के जो पहले दस साल है उसकी ऊपर में ये पुस्तक लिखी गई है, ठीक है। तो ये पुस्तक लिखी थी मोहम्मद काजिम ने, ये याद रखेंगे आप लोग, मोहम्मद काजिम ने। इंपॉर्टेंट पॉइंट है फ्रेंड्स, एग्जाम के अंदर में आप लोगों से पूछा जाता है, मोहम्मद काजिम याद रहेगा आप लोगों को, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया। तो मोहम्मद काजिम ने ये बुक लिखी है और ये आप लोगों की ट्वेल्थ स्टैंडर्ड की एनसीईआरटी के अंदर में पॉइंट दिया हुआ है, ट्वेल्थ स्टैंडर्ड की एनसीईआरटी में, lucent के अंदर में भी ये पॉइंट दिया हुआ है। इसी वजह से आप लोगों को याद रखना है फ्रेंड्स, कभी भी एग्जाम में पूछ सकते हैं आप लोगों से। तो याद रखेंगे मिर्जा मोहम्मद काजिम जो थे उन्होंने क्या किया, आलमगीर नामा नाम की पुस्तक लिखी है। औरंगजेब के पहले दस सालों का इतिहास उसके अंदर में दिया, औरंगजेब के पहले दस सालों की जानकारी उसमें मिलती है आपको, ठीक है। बाकी बाबर ने अपनी बायोग्राफी खुद लिखी थी, ठीक है, तुजू के बाबुरी। बाबर तुजू के बाबुरी का पर्शियन भाषा में ट्रांसलेशन किसने किया था, एक बार कमेंट करके बता दो जरा सा, देखते कितने लोगों का दिमाग चल रहा है। तुजू के बाबुरी बाबर ने तुर्की भाषा में लिखी थी, ठीक है, बट बाद में उसको क्या किया, उसको किसी ने तो भी पर्शियन भाषा में, ठीक है, फारसी भाषा में ट्रांसलेट किया, और वो व्यक्ति था अब्दुल रहीम खाने खाना, ठीक है, अब्दुल रहीम खान या फिर अब्दुल रहीम खाने खाना भी आप लोग बोलते हैं इसको, ओके। तो इन्होंने इसका ट्रांसलेशन किया था और नाम बाबर नामा दिया। हुमायूं नामा खुद जो है हुमायूं ने नहीं लिखा था, उनकी बहन जो थी गुलबदन बेगम उन्होंने लिखी थी, ठीक है। अकबर नामा अबुल फजल ने लिखा। तुजू के जहांगीरी, तुजू के जहांगीरी या जहांगीर नामा जो है आपका जहांगीर ने लिखा था, ये याद रखना है आप लोगों ने, ठीक है। चलिए नाउ फ्रेंड्स, भारत में कितने बायोस्फीयर रिजर्व है? आप लोगों को कल मैंने जो है नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व के बारे में बताया था। कितने लोग जानते हैं नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व कहाँ पर में है? जल्दी बताओ कमेंट करके। नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व कहाँ पर में है? मैंने आपसे कहा भी था कि मैं आप लोगों से कुछ पूछूंगा, थोड़े थोड़े सवाल आप लोगों से, तो जो बच्चा रेगुलर देखेगा, जो बच्चा पूरा लेक्चर देखेगा, उसका फायदा होगा, ये मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। आप लोग 928 यहाँ पर में भी है, कल हमारा हज़ार होना चाहिए, सभी लोगों को live आना है ताकि ऐसे ही मैं और ज़्यादा मोटिवेशन के साथ में डेली आप लोगों को बढ़ाता रहूँ। तो जितने भी बच्चे बाद में देख रहे हैं, जल्दी से कल आप लोगों को live आ जाना है डॉट पाँच बजे, ओके। तो देखो अगर मैं बात करूं यहाँ पर मैं फ्रेंड्स, भारत में कितने बायोस्फीयर रिजर्व है, तो भारत में अठारह बायोस्फीयर रिजर्व है टोटल। मैंने आप लोगों से कल जो पूछा था उसका बताओ, नंदा देवी कहाँ पर में है? नंदा देवी, नंदा देवी बायोस्फीयर, ठीक है, बायोस्फीयर रिजर्व कहाँ पर में है? नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व उत्तराखंड के अंदर में है, ठीक है, उत्तराखंड में। मैंने आप लोगों से पूछा था कांचनजंगा नेशनल, कांचनजंगा नेशनल पार्क और कांचनजंगा बायोस्फीयर रिजर्व कहाँ पर में है, याद करने आप लोगों से कहा था। कांचनजंगा नेशनल पार्क और कांचनजंगा बायोस्फीयर रिजर्व, बताओ जल्दी से कांचनजंगा कहाँ पर में आप लोगों का, तो वो आप लोगों को सिक्किम के अंदर में मिलेगा कांचनजंगा। एक आप लोगों को और दिया था मैंने याद करने, आप लोगों को बोला था कि याद करके आना, और वो है कोल्ड डेजर्ट, कोल्ड डेजर्ट।
Biosphere reserve, cold desert biosphere reserve, ये कहाँ पर में है? ये ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, कोल्ड डेजर्ट हिमाचल प्रदेश में। अभी के अभी लिखो कोल्ड डेजर्ट नेशनल पार्क और या कोल्ड डेजर्ट बायोस्फीयर रिजर्व है बेसिकली वो। तो कोल्ड डेजर्ट बायोस्फीयर रिजर्व कहाँ पर में? नहीं, लद्दाख वालों तुम्हें जनता कभी माफ नहीं करेंगी। कोल्ड डेजर्ट कहाँ पर में अगर ये बोले तो वो कोल्ड डेजर्ट लद्दाख को बोला जाता है। कोल्ड डेजर्ट बायोस्फीयर रिजर्व बोल रहा हूं मैं यहां पर मैं, ठीक है। कोल्ड डेजर्ट बायोस्फीयर रिजर्व वो हिमाचल प्रदेश में है। हिमाचल जो लद्दाख है आप लोगों का वो कोल्ड डेजर्ट है, ठंडा रेगिस्तान है। यहाँ कोल्ड डेजर्ट बायोस्फीयर रिजर्व उसका नाम है, इस बायोस्फीयर रिजर्व का नाम जो है वो कोल्ड डेजर्ट रखा है। अब मैं अपने बच्चे का नाम जो है यहाँ पर मैं आ, जो है मान लो कि शेर सिंह रख दूं, तो ऐसा तो है नहीं कि भाई वो शेर जो है मेरे घर में रह रहा है करके। अरे उसका नाम शेर सिंह है, ठीक है, उसका नाम मैंने शेर सिंह रखा है। एक्चुअल में थोड़ी जंगल से उठा के लाया मैं उसको। कोल्ड डेजर्ट नाम रख देने से कोल्ड डेजर्ट थोड़ी हो जाता है वो, नाम है बस उसका कोल्ड डेजर्ट, ये याद रखना है आप लोगों ने, सिर्फ नाम कोल्ड डेजर्ट है। Cold desert biosphere reserve Himachal Pradesh के अंदर में। और कोल्ड डेजर्ट पूछे केवल केवल और केवल कोल्ड डेजर्ट कहाँ है, बायोस्फीयर रिजर्व नहीं, तो वो लद्दाख होगा आपका। यहां पर मैं आप देख सकते हो फ्रेंड्स पूरी की पूरी लिस्ट है आप लोगों की, अठारह के अठारह लिस्ट आप लोगों की, ठीक है। नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व उत्तराखंड के अंदर में आप लोगों का, ओके। आप लोग बाकी देख सकते हो कोल्ड डेजर्ट आप लोगों का हिमाचल प्रदेश के अंदर में है, कांचनजंगा आप लोगों का सिक्किम के अंदर में है। ऐसे ही मैं धीरे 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 आप लोगों को सारे के सारे याद करवा दूंगा, ठीक है। नौकरेक बायोस्फीयर रिजर्व कहाँ हो सकता है? नौकरानी बना दिया बेचारी को, बेचारी मेघा को, ठीक है। नौकरेक, नौकरेक नेशनल पार्क भी है आपका और नौकरेक बायोस्फीयर रिजर्व भी है, दोनों है। नौकरेक नेशनल पार्क और नौकरेक बायोस्फीयर रिजर्व दोनों के दोनों हैं। तो आंसर आप लोगों का होगा फ्रेंड्स मेघालय। ये याद रहेगा, अब आप जिंदगी भर याद रहेगा नौकरेक वाला, ठीक है। बाल फाकरम और नौकरेक, अब दोनों याद रहेंगे आप लोगों को। बाल फाकरम नेशनल पार्क और नौकरेक, बाल फाकरम नेशनल पार्क या नौकरेक नेशनल पार्क मेघालय में है। नौकरेक बायोस्फीयर रिजर्व भी है, वो भी मेघालय में ही है नौकरेक वाला। अब तो याद रहेगा हमेशा आप लोगों को, ठीक है। चलिए नाउ फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं। ब्लैंक अंटार्कटिका महाद्वीप को घेरता है और उत्तर की ओर साठ डिग्री दक्षिणी अक्षांश तक विस्तृत है। मतलब मान लीजिए ये अंटार्कटिका है आप लोगों का, ये अंटार्कटिका, अंटार्कटिका किससे घिरा हुआ है? वो महाद्वीप का, वो ओशियन का नाम आप लोगों ने बताना है जिससे ये घिरा हुआ है, ठीक है। इस तरीके से साठ डिग्री वाली जो साउथ लेटीट्यूड है वहां से स्टार्ट होता है और पूरा ऐसा घेरा हुआ है। ये महा, ये आपका महाद्वीप है कोई, अंटार्कटिका को पूरी तरह से घेरे हुए है, ठीक है। तो आंसर क्या होगा उसका? बहुत बढ़िया फ्रेंड्स, आप लोगों को याद रखना, आर्कटिक वालों, ठीक है, जनता कभी माफ नहीं करेंगे, आर्कटिक ऊपर में है, ये अंटार्कटिका की बात हो रही है, ठीक है। सदर्न ओशियन में है ये, सदर्न ओशियन बोला जाता है इसको। इसी को आप लोग अंटार्कटिक ओशियन भी बोलते हो, लेकिन सदर्न ओशियन उसका ऑफिशियल नाम है। ये यहाँ पर मैं आप देखिए, ये है अंटार्कटिका। अंटार्कटिका का यहाँ पर मैं साठ डिग्री साउथ लैटिट्यूड में यहाँ पर मैं जो पूरा का पूरा आप लोगों का समुद्र है, ये वाला जो समुद्र है आपका, इसको सदर्न ओशियन बोलते हो आप, दक्षिणी महासागर, ठीक है, दक्षिणी महासागर आप लोगों का। ओके, चलिए, ये यहाँ पर मैं आप लोग और अच्छे से देख पा रहे होंगे मोस्ट प्रोबेबली। मैं थोड़ा सा इसको जूम कर देता हूँ आप लोगों के लिए। देखिए अंटार्कटिका को अगर आप लोग ऐसा जाके देखोगे ना ऊपर से ऐसा, ठीक है, ऑब्वियसली बात है ऊपर नीचे कुछ होता नहीं है, लेकिन जस्ट फिर भी बता रहा हूँ आप लोगों को। तो ये अंटार्कटिका है मान लो, उसको चारों तरफ से सदर्न ओशन ने घेरा हुआ है। सदर्न ओशन 60 डिग्री साउथ से स्टार्ट होता है। इसी ओशियन को कई बार अंटार्कटिका के नाम के ऊपर में अंटार्कटिका ओशियन भी बोल दिया जाता है। ओके, अंटार्कटिका ओशियन भी बोल देते हैं। तो सदर्न ओशियन यहां पर मैं आप लोगों को अंटार्कटिका के पास में, जो लोग आर्कटिक लगा रहे थे भाई लोग, वो समझो अपनी बात को, आर्कटिक ऊपर में है, अंटार्कटिक नीचे में है, आर्कटिक ऊपर में है, अंटार्कटिक नीचे में है, दोनों में फर्क है, ठीक है, दोनों को एक समझने की गलती नहीं करना है आप लोगों ने। मजा आ रही है? एक बार लाइक जरूर कर देंगे फ्रेंड, जितने भी लोग देख रहे हैं सभी लोग जल्दी से लाइक एंड शेयर जरूर करते रहेंगे सेशन को आप लोग। यहाँ पर में भी आप देख सकते हो ये इस तरीके से उसका शेप बदलता रहता है अंटार्कटिका का, क्योंकि वो एक्टिव, एक्टिव है वो आपका, क्योंकि बर्फ जमती पिघलती रहती है इस वजह से। फतवा ए जहांदरी एनसीईआरटी का छठवीं कक्षा का पहला जो, अ, चैप्टर है उसमें दिया गया है फतवा ए जहांदरी। बताना है आप लोगों ने इसका आंसर क्या होगा, और ये बहुत इंपॉर्टेंट वाला पॉइंट है, इसी वजह से आप लोगों को आज ये याद करवा रहा हूँ फ्रेंड्स, ठीक है। फतवा ए जहांदरी और तारीख है फिरोज शाही, दोनों पुस्तक उन्होंने लिखी है, फतवा ए जहांदरी और तारीख, तारीख ए फिरोज शाही, फिरोज शाही, तारीख है फिरोज शाही, ये भी पुस्तक उन्होंने ही लिखी है जिसके बारे में बात हो रही है। और ये दोनों बुक का नाम एनसीईआरटी में दिया है भाई। lucent तो चलो ठीक है, lucent में तो दिया ही है, एनसीईआरटी में भी दिया हुआ है और छठवीं कक्षा के इसमें दिया हुआ है। तारीख है फिरोज शाही, फतवा जहांगीरी, मेरे को सभी से एक एक बच्चे से याद चाहिए मुझे ये, ठीक है। फतवा जहांगीरी, तारीख है फिरोज शाही जो है फ्रेंड्स, ये आपके किसने लिखा है? जियाउद्दीन बर्नी ने लिखा है, बर्नी ने, याद रखना आप लोग। ये सबसे महान जो आपके इतिहासकार हुए हैं ना दिल्ली सल्तनत के समय में, उनको माना जाता है, उनमें से एक माना जाता है इनको। तो ये याद रखना, जियाउद्दीन बर्नी, फतवा जहांदरी और तारीख फिरोज शाही। सभी लोग लिखो कमेंट बॉक्स के अंदर में, दोनों नाम लिखो, फतवा जहांदरी, ठीक है, और तारीख फिरोज शाही, जियाउद्दीन बर्नी ने लिखी है ये। और ये तारीख फिरोज शाही तो जेल में रहकर लिखी थी तुम्हारे भाई ने, ठीक है, इंपॉर्टेंट है ये, इसको इंपॉर्टेंट मार्क करो आप सभी लोग। ओके, इब्न बतूता ने कौन सी पुस्तक लिखी थी? रेहला नाम की पुस्तक लिखी थी, रेहला, रेहला इब्न बतूता ने। कल्हन ने कौन सी पुस्तक लिखी थी? कल्हन ने, कोई बता सकता है? कल्हन बहुत ही फेमस है, कल्हन की पुस्तक का नाम बता सकता है कोई मुझे? कश्मीर के ऊपर में लिखा था उन्होंने, कश्मीर के राजाओं का क्रिटिकल, उन्होंने जो है यहाँ पर मैं आप लोगों को वर्णन दिया हुआ था, राज तरंगनी, राज तरंगनी, तरंगनी, ठीक है, राज तरंगनी ये लिखी थी इन्होंने, बहुत ही फेमस है। और ये वाला आप लोगों का पता है आपको SUPERTET के अंदर में भी आया था आप लोगों का ये वाला, अरे कहा गया भाई, ठीक है, ये SUPERTET में भी आया था, राज तरंगिनी किसने लिखी है करके, कल्हन ने, ठीक है, ये याद रखना आप लोगों ने। बाकी फिरोज शाह तुगलक ने फुतुहत ए फिरोज शाही नाम से एक पुस्तक लिखी है। बता दूं कि इनको ये बुरा ना मान जाए यार, नहीं तो आप लोग बताओ, बता दूं कि एक बार जस्ट थर्टी सेकंड लगेंगे, बता देता, नहीं तो पता चले फिरोज शाह तुगलक नाराज हो गया, सर ये क्या बात हुई यार, ठीक है, आपने सब आ, सबका नाम, सबके बारे में बताया, मेरे बारे में नहीं बताया। फिरोज शाह तुगलक एक राजा था फ्रेंड्स, ये याद रखना दिल्ली सल्तनत का, ठीक है। दिल्ली सल्तनत के 320 साल के इतिहास में, दिल्ली सल्तनत के 320 साल के इतिहास के अंदर में ताल ठोक के तुम्हारे भाई ना अकेला राजा है, ये अकेला दिल्ली सल्तनत का राजा जिसने अपनी आत्मकथा लिखी है, फुतुहत, फुतुहत ए फिरोज शाही, फिरोज शाही, अपनी खुद की पुस्तक लिखने वाला एकमात्र दिल्ली सल्तनत का राजा फुतुहत फिरोज शाही, फिरोज शाह तुगलक। याद रखना आप लोग, अकेला राजा 320 साल के इतिहास के अंदर में दिल्ली सल्तनत के इतने सारे राजा हुए, लेकिन अब अकेला था, फुतुहत फिरोज शाही खुद ने लिखी है, ठीक है, फुतुहत फिरोज शाही, याद रखना आप लोग। इस क्वेश्चन का आंसर मुझे हर किसी से चाहिए, हर किसी बंदे से चाहिए, ऑप्शन एलिमिनेट करो, कुछ भी करो, मुझे इसका आंसर चाहिए आप लोगों से। इस क्वेश्चन का आंसर हर कोई बच्चा लगाएगा, हर कोई, क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस एग्जाम में आते हैं। पूरा का पूरा कमेंट बॉक्स में आग लगा दो आप लोग, सभी लोग जल्दी जल्दी से, जितने लोग देख रहे हैं सभी लोग जल्दी जल्दी से आंसर करेंगे इसका एकदम। और live आ जाया करो यार, रोज पाँच बजे क्लास होती है, रोज पाँच बजे live आ जाना है। और जिन भी लोगों को teaching pariksha के साथ में पढ़ाई करनी है, teaching pariksha के साथ में आप लोग चाहते हो कि आपका सिलेक्शन सुनिश्चित हो जाए, आप लोग बाकी लोगों से आगे रहे, अभी से पढ़ना स्टार्ट कर दिया आप लोग बिल्कुल एकदम, अ, बिल्कुल वेल स्ट्रक्चर्ड कोर्स के साथ में सारी चीज़ें आप लोगों को मिले, तो आप लोग teaching pariksha का ऐप डाउनलोड कर सकते हो, या फिर seven six one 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 zero one one zero one, छिहत्तर ग्यारह एक सौ एक एक सौ एक, इस नंबर के ऊपर में कॉल भी कर सकते हो आप लोग, ठीक है। चलिए, तो देखो अगर मैं बात करूं फ्रेंड्स ऑप्शन एलिमिनेशन की, तो ऑप्शन एलिमिनेशन के अंदर में क्या करेंगे हम, मैं रेहला की बात कर लेता हूं आप लोगों से, रेहला से हो जाएगा आप लोगों का, ठीक है। रेहला, रेहला किसने लिखी है? इब्न बतूता, पहन के जूता, ठीक है, रेहला। तो रेहला सी की जोड़ी वन के साथ लगने वाली है, ऑप्शन को एलिमिनेशन करेंगे हम लोग, ठीक है, निंजा टेक्निक। तो सी की जोड़ी जो है वो वन के साथ लगनी चाहिए, यहाँ नहीं है, यहाँ भी नहीं है, यहाँ भी नहीं है, यहाँ है, तो answer is option number C, खत्म। कितने लोगों ने ऐसे ही किया है आंसर बताओ, हाथ ऊपर करके बताओ जल्दी से, कितने लोगों ने ऐसे ही किया आंसर, ठीक है, बढ़िया, बहुत खूब। अब मैं आप लोगों को बाकी के बताता हूँ फ्रेंड्स। एनसीईआरटी के अंदर में दिया हुआ है आप लोगों का, एनसीईआरटी के अंदर में दिया है तुम्हारे अंकल तबाकत नासिरी लिखी है इन्होंने, तबाकत नासिरी, इसको बहुत अच्छे से याद रख लो आप लोग। मिन्हाज ए सिराज नाम के एक थे, मिन्हाज ए सिराज भी बोला जाता था, एग्जामिनर ने कंची मारी है, मैं उसका कर देता हूँ यहाँ पर मैं, मिन्हाज ए सिराज, तबाकत नासिरी, ये एनसीईआरटी में दिया हुआ है, लिख लो इसको, ठीक है। तबाकत नासिरी मिन्हाज सिराज ने लिखी है पुस्तक, तबाकत नासिरी, लिख दो एक बार, तबाकत नासिरी मिन्हाज सिराज ने लिखी है, एनसीईआरटी में दिया हुआ है। ये अंकल वही अंकल है जिन्होंने कहा था कि रजिया सुल्तान अपने भाइयों से ज्यादा काबिल है, बट फिर भी महिला होने के कारण भगवान के जो नियम है उसके खिलाफ जाता है उसका शासन। तो ये वही अंकल है वो मिन्हाज सिराज, जिन्होंने रजिया के लिए ऐसी बात कही थी, ये याद रखना है आप लोगों ने।
तारीख हिंद, ये तो आप लोगों का गोद लिया हुआ क्वेश्चन है, गोद लिया हुआ है ये तो बहुत आसानी से कर सकते थे आप लोग। तारीख हिंद, ठीक है, अल बिरूनी आप लोगों का लिखा था अल बिरूनी ने तारीख हिंद, ठीक है, तारीख हिंद अरबी भाषा में लिखी थी उन्होंने तारीख हिंद, सिंपल सी बात है। अब बात आती है तारीख दिल्ली, ठीक है, खुसरो दादिन धिन्ना तबला का आविष्कार किया था, ठीक है, ये याद रखोगे आप लोग। तो तारीख दिल्ली जो है खुसरो ने लिखी है, ये याद रखेंगे आप लोग। खुसरो कव्वाली के भी इजाद किया था इन्होंने, आ, खुसरो ने। तो तारीख दिल्ली खुसरो, तारीख दिल्ली खुसरो, तारीख दिल्ली खुसरो, याद हो गया आप लोगों को। देखो जब आप ऑप्शन एलिमिनेट करते हो और एक्स्ट्रा पॉइंट साथ साथ में पढ़ते हो ना, तो आप लोगों को और अच्छे से याद होती है फ्रेंड चीजें, आप लोग जो है वो ग्रो करते हो। यही चीज मुझे चाहिए। और मेरी एनर्जी और आप लोगों की अटेंटिवनेस, आप लोगों के कमेंट्स, आप लोगों का लाइक शेयर, यही मुझे मोटिवेट करेगा कि और ज्यादा मैं आप लोगों के लिए मेहनत करूं। कल मुझे सारे के सारे बच्चे चाहिए, कल एक हज़ार बच्चे पूरे live होना, सारे के सारे लोग डॉट पाँच बजे live आ जाएंगे सभी के सभी लोग, ठीक है। तो तारीख दिल्ली खुसरो ने लिखी थी, ये याद रख लो आप लोग। Now bearing जल डमरू मध्य किसको किसको जोड़ता है, पीएस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, पीएस टेट आप लोगों की है अभी, इसमें पूछा जा सकता है आप लोगों का। दिल्ली के सीएम जो है वो बहुत खांसते हैं, चलो ये अरविंद केजरीवाल से उन्होंने जोड़ लिया कि दिल्ली, तारीख है दिल्ली, तो दिल्ली के सीएम जो है वो उनको खांसी बहुत आती है, ऑब्वियस बात है यार, मजाक नहीं उड़ाना चाहिए, उनकी है यार प्रॉब्लम, अब क्या करें, है ना, ठीक है। तो तारीख यहाँ पर मैं बेरिंग स्ट्रेट जो है किसको किसको जोड़ता है, बेरिंग स्ट्रेट जल डमरू मध्य, जल डमरू मध्य मतलब एक ऐसा पानी का झरा जो बड़े बड़े दो पानी के झरों को जोड़ता हो। तो आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आप लोगों का यहाँ पर मैं आर्कटिक ओशियन और पैसिफिक ओशियन, मैं आपको मैप के थ्रू भी दिखा देता हूँ, ठीक है। ये यहाँ पर मैं आप लोगों का आर्कटिक ओशियन, आर्कटिक महासागर, और यहाँ पर मैं आप लोगों का प्रशांत महासागर, इन दोनों को जो जोड़ने वाला है आपका, ये है आपका बेरिंग स्ट्रेट। एनसीईआरटी में दिया हुआ है, एग्जाम के अंदर में पूछ सकते हैं आप लोगों से। तो बेरिंग स्ट्रेट, बेरिंग जल डमरू मध्य आप लोगों का क्या करता है, ये इन दोनों को जोड़ता है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रख लेना आप सभी लोग इस क्वेश्चन को, इंपॉर्टेंट पॉइंट है बहुत ज्यादा, ठीक है। नो फ्रेंड्स, मैं आप लोगों को अब टेस्ट की लिंक दे रहा हूं, लेकिन मैं चाहूंगा कि आप लोग पहले कुछ क्वेश्चंस के आंसर करें यहां पर। मैं तैयार हो आप लोग, करोगे आप लोग बताओ आंसर है हिम्मत, करोगे आंसर? पूछूं मैं आप लोगों से? चलो ठीक है, मैं आप लोगों से फिर सवाल पूछता हूँ यहाँ पर मैं कुछ, उसके आंसर मैं चाहूंगा कि आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर मिले, तब तक मैं आप लोगों के लिए लिंक जो है वो प्रोवाइड कर रहा हूँ आप लोगों को। लिंक आ चुकी है मेरे पास में, बट मैं चाहूंगा कि पहले आप लोग आंसर करो, उसके बाद में ही मैं आपको लिंक दूँ, जिससे कि आप लोगों की प्रैक्टिस भी होती रहे, ठीक है। आप लोगों को बताना है फ्रेंड्स मुझे कि फुतुहत फिरोज शाही किसने लिखी थी? फुतुहत, फुतुहत ए फिरोज शाही, फिरोज शाही किसने लिखी थी, ये आप लोग मुझे बताएंगे कमेंट करके जल्दी जल्दी से सभी लोग।
भारत के अंदर में कितने बायोस्फीयर रिजर्व है? बायोस्फीयर रिजर्व कितने हैं भारत के अंदर में? रिजर्व कितने हैं भारत के अंदर में, ये आप लोग बताएंगे। Cold desert, cold desert biosphere reserve कौन से राज्य में है? अब बताओ मुझे आप लोग आंसर, सारे के सारे लोगों का आंसर चाहिए मुझे। कोल्ड डेजर्ट बायोस्फीयर रिजर्व कहां पर में है, ठीक है, ये आप लोगों ने बताना है। इसके बाद में फ्रेंड्स आप लोगों से मैं यहाँ पर मैं पूछना चाहूंगा कि भाई बताइए कि नौकरेक नेशनल पार्क कहां पर में आप लोगों का, नौकरेक नेशनल पार्क, ठीक है, नौकरेक, नौकरेक नेशनल पार्क भी है प्लस ये बायोस्फीयर रिजर्व भी है, Nokrek national park plus Nokrek biosphere reserve कौन से स्टेट में है? स्टेट का नाम आप लोग बताओगे मुझे, और ट्रिक याद आ रही हो तो ट्रिक ट्रक जो भी बताना है वो भी बता दो आप सभी लोग, ठीक है। इसके अलावा आप लोगों को बताना है कि लोकटक लेक कहां पर में है, लोकटक लेक, लोकटक, लोकटक लेक कौन से राज्य में है, लोकटक लेक। आपको बता दूं फ्रेंड्स नॉर्थ ईस्ट इंडिया की, ठीक है, उत्तर पूर्वी भारत की सबसे बड़ी झील है ये। लाइक भी करते रहेंगे सभी लोग जितने भी लोग देख रहे हैं यहाँ पर में, ठीक है। उत्तर पूर्वी भारत की सबसे बड़ी झील है, सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है ये लोकटक। बताना है आप लोगों ने, सारे के सारे आंसर्स आप लोग मेरे को कमेंट करके बताओगे। जस्ट अ सेकंड में आप लोगों को अब लिंक दे रहा हूँ, लिंक में जाकर आप लोग उसके ऊपर में आंसर्स दे सकते हो। ऐप को जरूर डाउनलोड करने वाला फ्रेंड्स, जो भी आप लोगों को चाहिए, ठीक है, जानकारी सेवन जीरो आप लोगों का seven six one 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 zero one one zero one के ऊपर मैं अभी कॉल कर लो, आप लोगों को जानकारी मिल जाएगी, ठीक है। बिहार के लिए चाहिए, बिहार के लिए भी आप लोग कॉल कर सकते हो, उसके अंदर में रजिस्ट्रेशन करके आप लोग रख सकते हो उसको, ठीक है। मैंने आप लोगों के लिए इस मैसेज को पिन कर दिया है ताकि अच्छा यार गलत मैसेज पिन हो गया, ठीक है, ठीक है, अब कर दिया है मैंने आप लोगों के लिए पिन, आप लोग जो है यहाँ पर मैं इस पोर्टल के ऊपर में जाकर टेस्ट दे सकते हो, ठीक है। बाकी हम लोग मिलते हैं हमारे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए thank you very much friends, ठीक है, take care and bye, God bless you all, thank you very much, bye, thank you.